नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना उत्तराखंड। मैं हूं शीनम शर्मा। सबसे पहले बात उत्तराखंड में धधक रहे जंगलों की। दरअसल पहाड़ में गर्मी बढ़ने के साथ जंगलों में आग की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं। वन संपदा को नुकसान पहुंचा है और पशुओं के लिए चारे की भी कमी हो रही है। पौड़ी में भी गर्मी बढ़ने के साथ जंगलों में आग लगने की घटनाएं बढ़ने लगी हैं। श्रीनगर में भी कई जंगल जल रहे हैं। जंगलों की आग से लाखों की वन संपदा जलकर राख हो गई है। वन विभाग का कहना है कि जंगलों की आग से निपटने की पूरी कोशिश की जा रही है।
इसमें 3 हेक्टेयर के लगभग सिविल वन जला हुआ है। इसमें तो सब प्रयास हैं, दिन रात लगे हुए हैं। हमारी फायर टीम जा रही है और मौके पे जहां आग की सूचना मिल रही है, अलर्ट आ रहा है, वहां पे पहुंच के हम आग को बुझा रहे हैं, काबू कर रहे हैं। और जब तक ये तापमान आजकल बहुत बढ़ रहा है, इसमें ज़्यादा आग लगने की संभावना बढ़ी हुई है।
प्रशासनिक स्तर पर इसे लगातार ही देखा जा रहा है और जिस किस्म की हमारी कॉन्टिन्यूसली जो चीड़ के वनों में आग लगने की जो रिपीटेटिव इंसिडेंट्स होते हैं उनको लगातार एड्रेस करने के लिए हमारा forest डिपार्टमेंट, उनके वॉचर्स और फॉरेस्टर्स और ये सारी इनकी कंप्लीट टीम लगी होती है और वो उस पर काम कर रहे होते हैं।
उत्तराखंड में गर्मी बढ़ने के साथ ही जंगलों में आग की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं। चकराता के कई जंगल आग में धधक रहे हैं। बिसोई, जैंदो, क्वांसी के जंगलों में आग लगी है, जिससे भारी वन संपदा को नुकसान पहुंचा है और जंगल जलने की वजह से पशुओं के लिए चारे का भी संकट लोगों के सामने खड़ा हो गया है। बागेश्वर से बड़ी खबर, जहां पर सातों रेंज में जंगल धधक रहे हैं। आग में जलकर लाखों की वन संपदा राख हो गई है। रात भर जंगलों के जलने की वजह से चारों तरफ धुंध छाई हुई है। जंगलों में लगी आग को बुझाने में वन विभाग जुटा हुआ है। लोकसभा चुनाव में तमाम राजनीतिक पार्टियों ने अपने अपने स्टार प्रचारकों को उम्मीदवारों के लिए प्रचार के लिए मैदान में उतार दिया है। गाजियाबाद में भी सेकेंड फेज में चुनाव होने हैं, जिसको लेकर आज लोकसभा प्रत्याशी अतुल गर्ग के समर्थन में स्टार प्रचारक और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी प्रचार करेंगे। शाम को तकरीबन 4 बजे गाजियाबाद के हिंदी भवन में व्यापारियों को संबोधित करेंगे और अतुल गर्ग के समर्थन में वोट मांगेंगे।
लोकसभा चुनाव 2024 का बिगुल बजने के बाद से ही तमाम राजनीतिक पार्टियों ने अपने अपने स्टार प्रचारकों को अपने अपने प्रत्याशियों के प्रचार के लिए मैदान में उतार दिया है। इसी कड़ी में गाजियाबाद लोकसभा सीट से भाजपा के प्रत्याशी अतुल गर्ग के लिए आज पुष्कर सिंह धामी गाजियाबाद में होंगे। तस्वीरें आपको दिखाना चाहूंगा, ठीक मेरे पीछे की तस्वीरें हैं। यहाँ ये हिंदी भवन है जो कि लोहिया नगर में बना हुआ है। शाम तकरीबन 4 बजे पुष्कर सिंह धामी जो कि मुख्यमंत्री हैं उत्तराखंड के, वो यहाँ पर आएंगे।
जिला एवं महानगर उद्योग व्यापार मंडल के जो लोग हैं, जो व्यापारी वर्ग के लोग हैं, वहां पर यहाँ पर आने के बाद उनका संबोधन करेंगे। संबोधन करने के बाद अपील करेंगे कि अतुल गर्ग को भारी मतों से जिताया जाए। आपको बताना चाहूंगा, दिल्ली से एकदम सटा हुआ है गाजियाबाद और हॉट सीट इसे कहा जाता है। यही कारण भी है कि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी यहाँ पर अपना एक रोड शो का आयोजन किया था और राजनाथ सिंह ने भी नामांकन के समय में अतुल गर्ग के जब नामांकन किया गया था उस समय में खुद राजनाथ सिंह भी यहाँ पर मौजूद थे। तो ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि भाजपा अपने किसी भी उम्मीदवार को भारी मतों से जिताने के लिए बड़े बड़े स्टार प्रचारकों को भी मैदान में।
उत्तराखंड की 5 लोकसभा सीटों में सबसे ज्यादा वोटिंग हरिद्वार सीट पर हुई। बीजेपी विधायकों की सीटों पर कम और विपक्षी विधायकों की सीटों पर ज्यादा वोटिंग ने इस सीट का गणित उलझा दिया है।
बीजेपी, कांग्रेस और बीएसपी की फाइट वाली सीट हरिद्वार में वोटिंग के बाद समीकरण उलझ गए हैं। पूरे राज्य में कम वोटिंग के बावजूद हरिद्वार लोकसभा सीट में सबसे ज्यादा वोटिंग के मुकाबले को और दिलचस्प बना दिया है। हरिद्वार में इस बार कुल 62.36% वोटिंग हुई, लेकिन बीजेपी के लिए यहां अपने विधायकों वाली सीटों पर कम वोटिंग चिंता की वजह है, तो कांग्रेस और बीएसपी वाली सीटों पर ज्यादा वोटिंग ने कांग्रेस का कॉन्फिडेंस बढ़ाया है। बीजेपी विधायकों वाली सीटों में वोटिंग परसेंटेज पर नजर डालें तो धर्मपुर में 51.8, डोईवाला में 57.2, हरिद्वार में 54, रुड़की और ऋषिकेश में 51.30, रानीपुर में 60% वोटिंग हुई। वहीं कांग्रेस और बीएसपी वाली सीट पर नजर डालें तो भगवानपुर में 67.13, हरिद्वार ग्रामीण में 73.21, झबरेड़ा में 64.12, ज्वालापुर में 64, लक्सर में 72, मंगलौर पिरान कलियार में 61, खानपुर में 58.60% वोटिंग हुई। हरिद्वार में मुस्लिम दलित समीकरण बड़ा फैक्टर है, पर यह फैक्टर किसको फायदा करेगा ये 4 जून को पता लगेगा। पर हरीश रावत इसी फैक्टर को ज्यादा वोटिंग की वजह मानते हैं।
और कांग्रेस के लिए हरिद्वार के अंदर इस चुनाव ने एक बड़ा प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया है जो अगले 10 सालों तक कांग्रेस को लाभ पहुंचाएगा, 2027 और उसके बाद भी निरंतर लाभ पहुंचाएगा। तो ये चुनाव जो है, हरिद्वार का चुनाव, कांग्रेस के लिए बहुत ही अमृत का काम कर गया है।
हरिद्वार लोकसभा सीट में कम वोटिंग ने कहीं ना कहीं बीजेपी की चिंता बढ़ाई है। पार्टी के विधायक होने के बावजूद कम वोटिंग क्यों हुई, ये सवाल हरिद्वार लोकसभा सीट से बीजेपी विधायकों के सामने है।
कुल मिला के समीक्षा का विषय है, हम लोग पूरी समीक्षा करेंगे और मैं समझता हूं कि जो मैं अपने हरिद्वार लोकसभा की बात करूं तो ये भी मैं कह सकता हूं कि इन ऑल तो हम आज की तारीख में अच्छी स्थिति में है, सीट भी निकालेंगे, सीट भी जीतेंगे, लेकिन यह है कि वोटिंग कम पड़ना ये थोड़ा सा हमारे लिए एक सोचने का विषय तो है।
हरिद्वार लोकसभा सीट पर सबसे ज्यादा वोटिंग के बावजूद बीजेपी के विधायकों वाली सीटों पर कम वोटिंग परसेंटेज ने मुकाबला दिलचस्प बना दिया है। दीपांकर भट्ट, news 18, देहरादून।
जिस बात का अंदेशा था आखिरकार अल्मोड़ा पिथौरागढ़ लोकसभा में वही हुआ। पहाड़ की इस लोकसभा सीट में राज्य बनने के बाद सबसे कम मतदान हुआ। सूबे की इकलौती रिजर्व सीट ने जहां कम मतदान का रिकॉर्ड बनाया है। एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
अल्मोड़ा लोकसभा सीट पर लगातार चौथी बार बीजेपी के अजय टमटा और कांग्रेस के प्रदीप टमटा के बीच मुकाबला है, लेकिन लगता है इस मुकाबले को लेकर मतदाताओं में जोश ज्यादा नहीं है। मतदान पूरा होने के बाद जो आंकड़े सामने आए हैं उससे हर कोई हैरान है। हालात ये है कि राज्य बनने के बाद पहली बार इस लोकसभा में सबसे कम मतदान हुआ है। आलम ये रहा कि पूरी लोकसभा में 47% मतदाता भी मतदान केंद्रों तक नहीं पहुंच पाए।
देखिए, अगर पूरी लोकसभा की बात करते हैं लगभग 46.9% के आसपास पूरी लोकसभा का है, और अगर हम अपने जनपद की बात करें तो हमारे जनपद का लगभग 45%।
राज्य बनने के बाद हुए पहले लोकसभा चुनाव में यहां 50% लोगों ने मतदान किया था, जबकि 2009 में ये आंकड़ा 47% तक जा पहुंचा। वहीं 2014 के चुनाव में इस सीट पर 53% से अधिक लोगों ने मतदान किया, जबकि बीते लोकसभा चुनाव में भी तकरीबन 49% लोग मतदान केंद्रों में पहुंचे थे। लेकिन इस बार यहां सिर्फ 46.9% ही वोट पड़ा है। 4 जिलों की इस लोकसभा में सबसे कम वोटिंग अल्मोड़ा में हुई है। यहां सिर्फ 45% मतदान हुआ, जबकि पिथौरागढ़ में 48, चंपावत में 51 और बागेश्वर में 54% मतदान हुआ।
प्रत्याशी हैं उनकी रिपीटेशन हो रही है। दूसरा जो है पोलिंग बूथों में बड़े दूर दूर हैं और जो है जनता को खड़े रहने का इतना समय जनता देना नहीं चाहती है। तीसरा जो है वो पलायन है, क्योंकि आप सल्ट से लेकर के हमारे ज़िले के अगर हम देखें तो सारे विधानसभाओं में जो पलायन जहाँ ज़्यादा है वहाँ कम वोटिंग हुई है।
इस लोकसभा सीट पर 12 गांवों ने चुनाव बहिष्कार भी किया है। बावजूद इसके 47% से कम मतदान किसी के गले नहीं उतर रहा है। ये बात सही है कि मुख्य राजनीतिक दलों के चेहरों ने मतदान को आकर्षित नहीं किया है। ये भी सही है कि कठिन भौगोलिक हालात भी इसके लिए एक हद तक जिम्मेदार है। फिर भी ये समझ से परे है कि सल्ट विधानसभा में सिर्फ 31, धारचूला और गंगोली हाट में 42-42% ही वोट पड़ा है। मतदान का ये गिरा ग्राफ उम्मीदवारों की धड़कनें बढ़ा रहा है। news 18 के लिए अल्मोड़ा से किशन जोशी के साथ पिथौरागढ़ से विजयवर्धन उप्रेती की रिपोर्ट।
तो जैसा कि हमने आपको बताया, पहले भी इस बात का अंदेशा था कि आखिरकार अल्मोड़ा पिथौरागढ़ लोकसभा में वही हुआ जिसका पहले से अंदेशा जताया जा रहा था। अगली खबर देहरादून से, जहां पर आज हरक सिंह रावत की बहू बीजेपी में शामिल हो गई हैं। इसके साथ ही उधम सिंह नगर की जिला पंचायत अध्यक्ष रही रेणु गंगवार ने भी बीजेपी ज्वाइन कर ली है। इसके साथ ही रेणु गंगवार के पति और कांग्रेस नेता सुरेश गंगवार भी बीजेपी में शामिल हो गए। प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने भी सभी को पार्टी ज्वाइन कराई। तो हरक सिंह रावत की बहू अनुकृति गुंसाई, इन्होंने भी बीजेपी ज्वाइन कर ली और सुरेश गंगवार भी भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं। और फिलहाल ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, महेंद्र भट्ट की मौजूदगी में सभी ने पार्टी को ज्वाइन किया।